मध्य प्रदेश में इतनी सारी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज की क्या जरूरत पड़ गई सरकार को, क्यों इतनी यूनिवर्सिटीज बना दी, क्यों UGC ने अप्रूवल दे दी। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है university india. मेरा नाम है वीरेंद्र वर्मा। जैसा आप सभी जानते हैं, हम देश विदेश की यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस, उनके कोर्सेज को एक्सप्लोर एंड रिव्यू करते हैं और आपको बताते हैं सब कुछ जो आप जानना चाहते हैं। दोस्तों मैं आपको बताऊं तो जो एमपी की यूनिवर्सिटीज हैं, मध्य प्रदेश की जो जितनी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज हैं, कई सारी यूनिवर्सिटीज के लिए आप हमें कमेंट करते हो, क्वेश्चंस करते हो कि सर इस यूनिवर्सिटी पर आप वीडियो बनाइए, बताइए कुछ उसके बारे में। ऐसी ही एक यूनिवर्सिटी है bhabha university. Bhabha university जो कि मध्य प्रदेश में भोपाल में स्थित है, उसके बारे में बहुत कुछ बताऊंगा आज अपनी इस वीडियो में। आप सब कुछ जानेंगे, यूनिवर्सिटी के पास क्या अप्रूवल्स हैं और भी कई सारी डिटेल्स, तो बने रहिए हमारी इस वीडियो के साथ। दोस्तों bhabha university के बारे में जानने से पहले आप ये समझिए कि पूरे मध्य प्रदेश में टोटल 39 प्राइवेट यूनिवर्सिटीज स्टैब्लिश हैं। दोस्तों 39 यूनिवर्सिटीज हैं। अगर देखा जाए पॉपुलेशन के बारे में अगर देखा जाए तो यूपी सबसे बड़ा स्टेट है और यूपी में आप देखें टोटल 30 यूनिवर्सिटीज है प्राइवेट यूनिवर्सिटीज। मध्य प्रदेश में इतनी सारी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज की क्या जरूरत पड़ गई सरकार को, क्यों इतनी यूनिवर्सिटीज बना दी, क्यों UGC ने अप्रूवल दे दी, तो खैर सेकेंडरी चीज है, वो तो यूनिवर्सिटी जाने या फिर जाने UGC या सरकार जाने। बट मैं आपको बताऊं bhabha university के बारे में, तो bhabha university जो है वो मध्य प्रदेश में ही स्थित है, भोपाल में स्थित है यूनिवर्सिटी। UGC की लिस्ट पे आप जाके देखोगे फोर्थ नंबर पे यूनिवर्सिटी मिलती है। ये फोर्थ नंबर मतलब इसकी रैंकिंग के हिसाब से नहीं है, नाम के हिसाब से वहां पे लिस्ट होता है, ए बी सी डी इस तरह से सीरीज डली होती है। तो bhabha university फोर्थ नंबर पे आपको देखने को मिल जाएगी। दोस्तों लगातार जो यूनिवर्सिटीज बन रही हैं मध्य प्रदेश में, 2020 में और 2021 में भी यूनिवर्सिटीज को अप्रूवल मिले हैं। जैसे कि 2020 में यूनिवर्सिटी को अप्रूवल मिला जो कि है एकलव्य यूनिवर्सिटी, दमोह में यूनिवर्सिटी है ये, ये भी मध्य प्रदेश में है। एक और यूनिवर्सिटी को अप्रूवल मिला अभी 2021 में अप्रूवल मिला है जिसका नाम है महाकौशल यूनिवर्सिटी जबलपुर में, इसको भी अप्रूवल मिला है। लगातार यूनिवर्सिटीज आती जा रही हैं, हालांकि इतनी यूनिवर्सिटीज की जरूरत है कि नहीं, कितने स्टूडेंट्स हैं, वो तो खैर गवर्नमेंट अच्छी तरह समझ पाएगी। फिलहाल हम बात करते हैं bhabha university के बारे में। bhabha university 2018 से स्थित है यूनिवर्सिटी, 2018 में यूनिवर्सिटी ये आई थी। यूनिवर्सिटी के बारे में बहुत कुछ जानने के लिए आप ये समझिए कि यूनिवर्सिटी के पास जो कोर्सेज चलते हैं उन कोर्सेज के बारे में पहले आपको बताना चाहूंगा। इस यूनिवर्सिटी के पास इंजीनियरिंग चलता है, फार्मेसी चलता है, मतलब यूनिवर्सिटी के पास पीसीआई होगा, pharma council of India. Dental चलता है, सीधा यूनिवर्सिटी बनते ही डेंटल का अप्रूवल मिल जाना ये थोड़ी सी बड़ी चीज हो सकती है, यूनिवर्सिटी डेंटल भी चलाती है। मैनेजमेंट कोर्सेज हैं, कंप्यूटर एप्लीकेशन कोर्सेज हैं, एजुकेशन मतलब कि बीएड के लिए एनसीटी का अप्रूवल जरूरी होता है, उसके लिए आप जाके देख सकते हैं, एजुकेशन कोर्स भी यूनिवर्सिटी करवाती है। होटल मैनेजमेंट चलता है, एग्रीकल्चर चलता है। एग्रीकल्चर कोर्सेज के लिए आयकर चाहिए होता है, मैं आपको बता दूं उसके बारे में, वो एक उसके बारे में डिटेल का भी एक वीडियो बनाएंगे, ये क्या है, कैसे काम करता है। साथ में लॉ चलता है, मतलब कि बीसीआई का अप्रूवल यूनिवर्सिटी के पास बिल्कुल होगा और इसीलिए यूनिवर्सिटी कोर्स चला पा रही है। साथ में कॉमर्स, साइंस, आर्ट्स, ये तीनों कोर्स के लिए कोई खास अप्रूवल जरूरत नहीं होती।
UGC रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी होनी चाहिए, वो यूनिवर्सिटी कोर्स करा सकती है। Nursing nursing council of India के लिए नर्सिंग भी यूनिवर्सिटी करवाती है, ये जो यूनिवर्सिटी है नर्सिंग के एडमिशन भी लेती है। Library science and journalism courses ये यूनिवर्सिटी करवा रही है। कोर्सेज तो काफी है इस यूनिवर्सिटी के पास। तो यूनिवर्सिटी के पास ऐसे कई सारे कोर्सेज हैं जो मैंने कोर्सेज आपको बताए, साथ में अप्रूवल्स हैं इस यूनिवर्सिटी के पास।
साथ में हम बात करें उसके बारे
UGC की साइट पर अगर आप जाते हो, UGC साइट के जाने के बाद में आप जैसे ही जाते हो मध्य प्रदेश यूनिवर्सिटीज में चौथे नंबर पर आपको मिलती है BHabha university. 2018 में यूनिवर्सिटी स्थित है और आगे की जो एक्सपर्ट कमेटी जो कंस्टिट्यूटेड है वहां पर नो नो लिखा हुआ है, मतलब कि अभी ज्यादा टाइम नहीं हुआ है तो उसको वक्त लगेगा। बट मैं आपको बता दूं कि जो यूनिवर्सिटी का जो अपडेट है, साथ में UGC की वेबसाइट पर जब आप क्लिक करते हो यूनिवर्सिटी के नाम को, तो वहां जाकर कोई भी डिटेल आपको यूनिवर्सिटी के बारे में जानने को नहीं मिलती है। कोई रजिस्ट्रार का फोन नंबर, कोई मेल आईडी कुछ मेंशन नहीं है। वाइस चांसलर की कोई डिटेल आपके पास वहां मेंशन नहीं है। बट हाँ, जो अप्रूवल्स की अगर हम बात करें तो यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर अप्रूवल्स का अपडेट जरूर है, जैसे कि AICTE। दोस्तों मैं आपको बताऊं, मध्य प्रदेश की मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज के पास AICTE का अप्रूवल है। जैसे मैंने आपको पहले बताया था, किसी भी प्राइवेट यूनिवर्सिटी को AICTE के अप्रूवल की जरूरत नहीं होती है। कोई भी यूनिवर्सिटी ऐसे ही अपने कोर्सेज को चला सकती है। बट फिर भी मध्य प्रदेश की ज्यादातर यूनिवर्सिटीज के अंदर हमने देखा कि वहां AICTE का अप्रूवल बिल्कुल यूनिवर्सिटी के पास है। साथ में डेंटल काउंसिल ऑफ इंडिया का यूनिवर्सिटी के पास अप्रूवल है, साथ में PCI का, फार्मा काउंसिल ऑफ इंडिया का यूनिवर्सिटी के पास अप्रूवल है, NCTE का अप्रूवल है यूनिवर्सिटी के पास। जो यूनिवर्सिटीज बीएड करवाती हैं उन सबके पास NCTE का अप्रूवल होना जरूरी है। साथ में बार काउंसिल का यूनिवर्सिटी के पास अप्रूवल है, मतलब कि BCI का। यूनिवर्सिटी जो एलएलबी कराना चाहती हैं उनके पास BCI का अप्रूवल होना बहुत जरूरी होता है। अगर यूनिवर्सिटी के पास BCI का अप्रूवल नहीं है तो वो यूनिवर्सिटीज एलएलबी के लिए एडमिशन एनरोल नहीं कर सकती हैं। दोस्तों ऐसी कई सारी इंफॉर्मेशन होती हैं अलग अलग यूनिवर्सिटीज की। हम कोशिश करते हैं कि आपको हर यूनिवर्सिटी के बारे में डिटेल में बता सकें और रिव्यू कर सकें यूनिवर्सिटीज के बारे में। आपको जो डिटेल्स हमने बताई हैं BHabha university के बारे में, मैं उम्मीद करता हूं सब आपको समझ आई होंगी, अच्छी लगी होंगी। और दोस्तों हमारी वीडियोस को, जैसा मैं हमेशा बोलता हूं, हमारी वीडियोस को मैक्सिमम अपने दोस्तों, परिजनों, परिवार में और खास करके उन दोस्तों में जो लोग एडमिशन लेना चाहते हैं या एडमिशन लेने की सोच रहे हैं या ले चुके हैं, उन लोगों तक तो हमारी वीडियो जरूर पहुंचाएं ताकि वो भी जान सकें क्या कुछ चल रहा है एजुकेशन की दुनिया में। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्त, धन्यवाद हमारी वीडियो के साथ बने रहने के लिए।